बॉल्यूट सिल्वर स्क्रीन प्रिजेंटिंग मॉंस्टर्स इस कहाने की शुरुवात में बताया जाता है कि आज से 6 साल पहले नासा को सोलर सिस्टम में कुछ एलियन्स के कुछ जीवों के होने के निशान पाए गए इसलिए उनका जो प्रॉव होता है जीवन के उन लक्षणों का उनन्शों को धर्ती पर रिसर्च के लिए एक्सपेरिमेंट के लिए ला रहा होता है और तब ही वो मेक्सिको के बॉडर पर क्रैश हो जाता है जिस वजे से मेक्सिको में नई जिन्दगी पनपना शुरू हो जाती है यानि कि एलियन्स अब धर्ती पर पनपना शुरू हो गए हैं और आदे मेक्सिको को कॉरिंटीन कर दिया जाता है और अब मेक्सिको और यूएस की सबसे बड़ी लड़ाई इनी खतरनाक एलियन क्रीचर से होती है इसलिए यूएस और मेक्सिको का जो बार्डर होता है वहाँ पर हमेशा सोल्जर्स बहरा दे दें ताकि कोई भी एलियन क्रीचर कभी भी अमेरिका में ताखिल ना हो सके तोकि अगर ऐसा हुआ तो ये क्रीचर जोकि बहुत ही खतरनाक है पूरे अमेरिका को तभा कर देंगे जैसे इन्होंने मेक्सिको को पूरी तरह से अब खत्म कर दिया तरशल मेक्सिको और यूएस के बॉर्डर पर एक बहुत बड़ी दिवार खीश दी गई है ताकि यूएस पर कोई भी खत्रा ना आए और यहीं पर एक फोटो जर्नलिस्ट को दिखाया जाता है जिसका नाम एंड्रू है एंड्रू अब इस पूरी चीज़ को पूरी रिपोर्ट को कवर कर रहा होता है ताकि दुनिया को पता चल सके कि एलियन्स के साथ साथ यहाँ पर आम लोगों की जिन्दगी कितनी कठिन है तब ही उसके बास का कॉल आता और उसका बास उसे कहता है कि तुम मेरी बेटी समानता को किसी भी कीमत पर ढूंड कि लाओ वो मैक्सिको गूमने के लिए गई है और अब एंड्री को ना चाहते वी भी मेक्सिको के अंदर एंटर होना पड़ता है और वो वहाँ के हॉस्पिटल में समानता को ढूंड लेता है जिसके बाद यह दोनों के दोनों ट्रेन से अमेरिका की तरफ वापस लोट चलते है लेकिन तब इने बता चलता है कि आगे का जो ट्रेक है वो पूरी तरह से डैमेज हो चुका है इसका कारण भी एलियन्स होते हैं अब इने वापस मैक्सिको लोटना पड़ता है जहां पर एक लेडी ने बताती है कि दो दिनों के अंदर अगर अमेरिका नहीं पहुचे तो यहां का जो हवाई और पानी का याता याद है वो पूरी तरह से बंद कर दिया जाएगा यानि कि छे महिने के लिए इस पूरी जगा को कारंटीन कर दिया जाएगा और अब एंडर्यू किसी भी कीमत पर समानता को लेकर अमेरिका पहुचना चाता है क्योंकि अगर ये दो दिन के अंदर यहां से नए निकला तो समानता और ये दोनों के दोनों छे महिनों के लिए यहां पर फस जाएंगी अब ये टीवी पर नियूस देखते हैं जहां पर इने पता चलता है कि हर साल इसी वक्त जितने भी एलियन्स है वो ब्रीडिंग करने के लिए एक जगा से दूसरी जगा पर जाते हैं इसलिए बहुत ज़्यादा अग्रेसिव होते हैं और एक यही बड़ा कारण है कि 6 मेहनों के लिए इस जगा को पूरी तरह से कारंटीन कर दिया जाएगा ये दोनों की दोनों फैसला करते हैं कि ये लिफ्ट मांगकर किसी भी तरह से इस जगा से निकल जाएंगी एंड्यू से कहती है कि तुम हमेशा इसी तरह की फोटो खीशते हो जहां पर दुख दर्द और लाचारी हो। एंड्यू कहता है कि मेरी मजबूरी है क्योंकि अगर मैंने कोई अच्छी फोटो खीची तो तुमारे पिता उसके बदले मुझे एक भी पैसा नहीं देंगे जबकि इस तरह की फोटो के बदले मुझे अच्छे खासे पैसे देते हैं इसलिए मुझे अपना घर चलाने के लि फेरी की महंगे टिकट्स ले लेता है रात को ये लोकल्स के साथ वहीं पर रहते हैं और अगली सुबा जब एंड्रियू उठता है तो देखता है कि इन दोनों के पासपोर्ट्स वहां के लोकल्स ने चुरा लिये हैं जिसका मतलब ये है कि अब ये फेरी से सफर नहीं कर सक और अगर इन दोनों को मیکسिको से निकलना है तो उसका एक अगली से रास्ता भी है जो पूरी तरा से इंसक्तिड है यॉवह पर बहुत सारे एलियन्स है साथ hacking उस रास्ते से जाने के लिए ने बहुत सारे पैसों की जडऱ््रत है और इनके पास सब पैसे नहीं होते लेकि वो अपने पिता से और अपने इंगेजमेंट से दुखी होकर यहाँ पर छुटिया मनाने के लिए आए थी और अब एंड्री और समान था दोनों की दोनों फैसला करते हैं कि यह कॉरिंटीन जोन से यहने की इन्फेक्टिट जोन से ही रीवर के जरीए जाएंगे इनकी पास अब पैसे हैं इसलिए एक बोर्ट को हायर करके यह अपने सफर पर आगे बढ़ चलते हैं और जब रात होने वाली होती है तब इनकी बोर्ट बंद हो जाती है पानी मेंने कुछ हलचल नजर आती है जिसमें देखते हैं कि वहाँ पर एक क्रेचर है जिसने एक इलियन्स हैं इनके साथ जो इनका गाइड होता है वो इन्हें बताता है कि यहाँ पर चारों तरफ इन एलियन्स के अंडे हैं और उन अंडों से बच्चे पैदा करने के लिए एक क्रेचर पानी से बाहर आते हैं जिसके बाद यह पानी में वापस चले जाते हैं ठीक उसी जिस तरह से मगरमच पानी से बाहर अंडे देता है लेकिन वादिक तर पानी के अंदर ही रहता है यह गाइड इन दोनों को यह भी बताता है कि यह क्रेचर बिना किसी वजह कि कभी किसी पर हमला नहीं करते हैं दरसल जब मेक्सिको की और यूएस की आमी इन पर बॉम्बिं और नाओ का सफर खत्म हो जाता है तो यह देखते हैं कि यूएस आमी ने यहाँ पर बॉम्बिंग करना शुरू कर दिया है जिस वजह से इस इस इलाके में जितने भी क्रेचर सोते हैं वो सब के सब बहुत ज़्यादा अग्रेसिव हो जाते हैं वो इनसानों के उपर हमला क इन दोनों की जान बच जाती है और अगली सुबाय एंड्रू यहाँ पर भीष्ण हमले की तभाई की तस्वीरे लेता है और अब यह दोनों के दोनों ही बचेवे हैं इसलिए दोनों अकेले ही अपना सफर आगे तै करते हैं जहाँ पर इन एक बहुत बड़ी कंस्रक्शन जो बहुत उची होती है और जब यह उसके उपर जाते हैं तो वहाँ से युनाइटी स्टेट के बॉर्डर को देख लेते हैं जो इनसानों ने बनाई है यह एक बहुत बड़ी वाल है जिसकी वज़े से मेकसिको को यूएस से पूरी तरह से अलग कर दिया गया है इसेरी को बॉर्डर को पार कर लिया यानि कि वाल के इस तरफ भी आच चुके हैं चारों तरफ तबाही होती है दूर दूर तक इन्हें कुछ भी नहीं दिखता लगातार आगे बढ़ते वे इन्हें एक पैट्रोल पंप दिखता है जहां पर फोन होता है वहाँ पर यह हेल्प के लि पैट्रोल पंपर होते हैं लेकिन वो इन पर हमला नहीं करता है जब उन्हें कुछ खत्रा महसूस होता है और ठीक उसी पल यहां पर एक दूसरा क्रीचर भी आ जाता है ये दोनों क्रीचर सापस में मिलते हैं और इसके बाद अलग हो जाते हैं देखकर इन दोनों को दोनों एक दूसरे के करीब आते हैं एक दूसरे को केस करते हैं लेकिन अब यहां पर यूस सोलजर्स आ चुके हैं जो इन दोनों को इन दोनों के घर ले जाने के लिए यहां पर पहुँच चुके हैं पर तभी इनके ओपर क्रीचर हमला कर देता है और इस हमले में समानता पुरी तरह से जखमी हो जाती है एंड्रियू से उठाता और हॉस्पिटल की तरफ निकल पड़ता है और यहीं पर यह कहानी यह फिल्म खत्म हो जाती है फिल्म यह 2010 में रिलीज हुई थी IMDb पर इस फिल्म की रेटिंग है 6.4 उमिद करते हैं कि यह कहानी आपको पत्राइब करें